बारह ज़ीरो इक्यानवे के मेरे सभी साथियों को मेरा नमस्कार है। B'Edtet2011 की भर्ती जो शुरू हुई थी नवंबर 2011 में, अभी वर्ष 2024 में बैठे हैं हम लोग, यानी कि 13 वर्ष का समय लगभग बीत चुका है, लेकिन वो भर्ती है कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही है। मुझे लगता है कि इतिहास में अगर किसी भी भर्ती प्रक्रिया की बात करें तो सबसे लंबी चलने वाली भर्ती प्रक्रिया होगी 72,825, जो कि 11 में शुरू होती है और 24 में भी ख़त्म नहीं हो पाती है। यद्यपि बीच में यह पूरा मामला ख़त्म माना जा रहा था, लेकिन अभी हमारे कुछ लड़ाकू साथियों की प्रवृत्ति के चलते, उनकी मेहनत के चलते ये पूरा मैटर फिर से एक बार उखड़ गया है। और उखड़ नहीं गया है बल्कि ये लोग उखाड़ देने के मूड में हैं। जैसा कि जिस तरह सुनवाई हो रही है माननीय हाई कोर्ट प्रयागराज की पीठ में, तो अभी जो वर्तमान में 12091 का मुद्दा है पूरी तरह से हाईलाइटेड है। काफ़ी दिनों से मैंने वीडियो भी नहीं बनाया इस पे, क्योंकि जब कुछ होता है तब बात करने में अच्छा लगता है, सिर्फ व्यूज़ बढ़ाने के लिए और लाइक कमेंट पाने के लिए वीडियो बनना मुझे नहीं लगता कि बहुत सार्थक होगा। आज 12091 पर फाइनल हियरिंग हुई माननीय हाई कोर्ट की डबल बेंच में। इसमें काफ़ी कुछ अच्छी चीज़ें निकली। बात करेंगे कि क्या कुछ कोर्ट में हुआ। ऑर्डर रिजर्व कर दिया गया है, जिसकी संभावनाएँ हैं कि वो हफ्ते दस दिन में रिलीज हो जाएगा। और रिलीज होने के बाद क्या उम्मीद निकल के आ रही है 12091 की सूची में शामिल साथियों के लिए, जिनके नाम उस सूची में नहीं है, उनको क्या करना है और उनकी पैरवी करने वालों को क्या करना है, ये सारी बातें भी करूंगा। प्लस आज जो कोर्ट में हुआ, कोर्ट रूम में जो भी चीज़ें हुई, उनकी बात भी करूंगा इसी वीडियो में। और बता दूं आपको कि 12091 क्या है, कैसे आया, कब पैदा हुआ, उसको लेकर के जो सरकार के सबमिशन है, सरकार का मतलब तत्कालीन सरकार, समाजवादी सरकार थी उस समय उत्तर प्रदेश में, इन लोगों ने 12091 के एफिडेविट को माननीय सुप्रीम कोर्ट में किस तरह रखा और उनको गाइड और मिसगाइड कैसे किया। फिर 12091 के संबंध में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को क्या निर्देश दिए, सारी बातें होंगी इस वीडियो में। आज हम बात करने जा रहे हैं हमारे साथी और संघर्ष के पुराने सहयोगी रहे हैं, बड़े भाई हैं मेरे, मान बहादुर सिंह, जो कि जनपद रायबरेली से आते हैं और काफ़ी लंबा संघर्ष रहा है उनका। यद्यपि उनकी उम्र अभी बहुत हो गई है, अभी वो बेसिक एजुकेशन में अप्लाई करने के लायक भी नहीं है सही कहो तो, लेकिन वो उन्हें एक उम्मीद है कि 12091 पर भर्ती होगी और उनका नाम सूची में शामिल है। वो कोर्ट में मौजूद थे। चश्मदीद के तौर पर मैंने उनसे बात करने की कोशिश की और क्या कुछ निकल के आया बता रहा हूं आपको उन्हीं की बातचीत के आधार पर कि आज कोर्ट रूम में क्या हुआ, क्या संभावनाएं बारह हज़ार इक्यानवे को लेकर हो रही हैं, 105 और 90 जिन साथियों के नाम उस सूची में नहीं है उनके लिए क्या स्कोप निकलता है इस बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस भर्ती प्रक्रिया में, ये बात भी करूंगा। साथ ही ये बात करूंगा कि जो बारह हज़ार इक्यानवे है उसको अगर जीत मिल रही है तो क्यों मिल रही है, कैसे मिल रही है।
हमारे साथ में है मान बहादुर सिंह जी, बड़े भाई लाइन पर। आपका एक लंबा संघर्ष रहा है इस बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस भर्ती में। हम लोगों ने माननीय सुप्रीम कोर्ट में भी इस भर्ती के लिए लड़ाई लड़ी है। आप किसी भी पहचान और जान पहचान के मोहताज नहीं हैं, लेकिन फिर भी मैं चाहता हूं कि जो बारह हजार इक्यानवे की सूची है और इसको लेकर के जो नौकरी के कयास लग रहे हैं उस पे आपकी क्या राय है, क्योंकि आप इस मामले में पूरी पैरवी भी कर रहे हैं। माननीय हाई कोर्ट की जो डिवीजन बेंच है, आज वहां कोर्ट रूम में भी आप उपस्थित रहे हैं, तो मैं जानना चाहता हूं सर कि हमारे जो बारह हजार इक्यानवे के साथी हैं उनके लिए कितनी उम्मीद निकल के आ रही है। नमस्कार मान भाई।
नमस्कार <clears throat> डॉक्टर साहब। बारह जीरो इक्यानबे की लड़ाई बहुत ही सुचारू ढंग से जिस तरह से लड़ी गई है, वो <clears throat> सिंगल बेंच में उसने सुखद परिणाम दिया।
जी।
उसके बाद सिंगल बेंच में क्लियर ऑर्डर होने के बावजूद माननीय सचिव महोदय से मुलाकात भी की गई, शासन में भी प्रयास किया गया कि नहीं <clears throat> ऑर्डर हो गया है, आप बारह जीरो इक्यानवे वो कर दीजिए, लेकिन उसके बावजूद वो स्पेशल अपील में गए।
जी।
स्पेशल अपील में <clears throat> कई डेटें लगी, पांच छह डेट लगी, जिसमें लगातार जज साहब ने दोनों पक्षों को सुना
जी। जी।
और कुल मिलाकर के बारह जीरो इक्यानबे का मामला उस नंबर पे आ गया जो एक जादुई नंबर छाछठ हजार छह सौ पचपन फाइनल ऑर्डर में निकल के आया, जिनकी नियुक्ति हुई है।
जी। यानी कि अ, सरकार का कहना है कि अभी तक हमने बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस भर्ती में से छाछठ हजार छह सौ पचपन लोगों को अंदर कर लिया है और भर्ती प्रक्रिया बंद कर दी है।
जी जी जी।
जी।
लेकिन
जी।
अब थोड़ा सा इसके लिए पीछे चलेंगे हम, दो हाँ, इसके इतिहास में जहां से बारह जीरो इक्यानबे की उत्पत्ति की शुरुआत होती है।
इसके इतिहास में जाना पड़ेगा। बिल्कुल।
दो नवंबर 2015 को
जी।
माननीय सुप्रीम कोर्ट में जब बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस का मैटर लगा हुआ था, उसमें सरकार से ये पूछा गया कि अब तक कितनी भर्ती हो गई है।
जी। बिल्कुल।
सरकार ने
उस समय उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार हुआ करती थी।
हाँ, समाजवादी पार्टी की सरकार हुआ करती थी और माननीय संजय सिन्हा जी अपने बेसिक शिक्षा के सचिव थे और गौरव भाटिया जी
एडवोकेट जनरल बिल्कुल। हाँ, वकील थे सरकार की तरफ से।
हाँ हाँ, डबल एजी थे वहां पे।
जी।
तो इन्होंने वहाँ पे ये प्रस्तुत किया कि तैतालीस हज़ार सतहत्तर सीट्स जो है मतलब हमने नियुक्त कर दिया इतने लोगों को।
हम 2 नवंबर 2015 तक।
दो दो हज़ार दो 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 नवंबर 2015 की डेट पर वहाँ पे इन्होंने इस चीज़ का एफिडेविट दिया।
दिया।
और ये बताया कि ये जो क्राइटेरिया सत्तर और पैंसठ का है
जी।
मतलब अब मतलब पूरी भर्ती में तिरालीस हज़ार सतहत्तर लोगों को हमने कर दिया है और अब हमको लोग नहीं मिल रहे हैं इस क्राइटेरिया पे।
जी।
तब कोर्ट ने ये आदेश किया कि आप प्रत्यावेदन ले लीजिए और उस प्रत्यावेदन में से प्रत्यावेदन ले करके इसका पूरा वो कीजिए और इसको प्रकाशित भी कीजिए।
जी। जी। जी।
इन्होंने प्रत्यावेदन लिया, प्रत्यावेदन पचहत्तर हज़ार पहुँचे।
जी।
पचहत्तर हज़ार में से फिल्ट्रेशन करके इन्होंने एक बारह ज़ीरो इक्यानबे की सूची बनाई, जिसमें सचिव, उप सचिव, प्रधान सहायक, दो उप सचिव, सचिव और प्रधान सहायक के हर पेज पे हस्ताक्षर किए गए, जिसमें इन्होंने एक ऊपर लाइन लिखा सबसे पहले कि माननीय सुप्रीम कोर्ट की अनुज्ञा याचिका तैतालीस सैतालीस तैतालीस पचहत्तर शिव कुमार पाठक बनाम उत्तर प्रदेश सरकार में ये वो लोग हैं जो तत्समय किसी न किसी ज़िले के कटाफ के ऊपर हैं।
जी। जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
हर पेज पे इस चीज़ को लिखते हुए इन्होंने एक सूची बना डाली जो करीब 402 पेज की थी और उसको इन्होंने प्रकाशित कर दिया।
जी।
साथ ही उस सूची को सुप्रीम कोर्ट में मतलब अभी प्रकाशित किया।
और जमा भी किया। जी।
आगे 27 नवंबर 2015 को भी डेट लगी थी, तो उसमें इन्होंने बताया कि हम अभी फिल्ट्रेशन कर रहे हैं, उसका मतलब आ गया है, कर रहे हैं।
बिल्कुल। जी।
7 दिसंबर 2015 को जब ये वो सूची लेकर के सुप्रीम, नहीं 2015
7 दिसंबर 2016? तो फिर अभी हम नवंबर 15 की बात कर रहे थे, यानी नवंबर 14 की बात होगी फिर।
नहीं नवंबर 15 की बात है, 14 की नहीं है, 2015 नवंबर, हाँ 7 दिसंबर 2015 को डेट लगी थी हमारी।
तो 7 दिसंबर ठीक है। हाँ, ठीक है। ठीक है, हाँ, बिल्कुल, हाँ।
7 दिसंबर 2015 को इन्होंने प्रस्तुत किया कि बारह ज़ीरो इक्या पचहत्तर हज़ार में से बारह ज़ीरो इक्यानबे लोग योग्य पाए गए, जो सत्तर और पैंसठ के क्राइटेरिया को पूरा करते, फुलफिल करते हैं।
सभी जिलों में। फुलफिल करते हैं। जी। जी।
तब सुप्रीम कोर्ट ने आदेश कर दिया इनके लिए कि छह सप्ताह में सब्जेक्ट टू वेरिफिकेशन इनका अपॉइंटमेंट कीजिए।
होना चाहिए, बिल्कुल।
हाँ, साथ ही उसी दिन यह भी पूछा गया कि अब और कितने लोग बचे हैं,
जी। जी।
तो ये बताया गया कि करीब 1100 के आसपास लोग ऐसे बचे हैं जो हाई कोर्ट से लेके अभी तक लड़ते हुए चले आ रहे हैं, उन लोगों को कुछ नहीं मिला, क्योंकि सीट्स इनके हिसाब से इतनी ही सीट छाछठ हजार छह सौ पचपन ही हो रही थी।
जी। जी। बिल्कुल।
तो उनको जो है उनमें से 1100 लोगों का भी ऑर्डर कर दिया गया। दोनों ऑर्डर एक दिन हुए हैं
हाँ जी। सात दिसंबर दो हज़ार पंद्रह को।
2015 को। दो, लेकिन आठ सौ बासठ को तो नियुक्ति 1100 में आठ सौ बासठ को उन्होंने नियुक्ति दे दिया।
जी जी।
और लोगों को ये बताया कि उनका अब जो भी रहा हो कि नहीं, कुछ गड़बड़ी रही होगी, वकालतनामा नहीं है या नाम नहीं है, कुछ नहीं है, ऐसे करके आठ सौ बासठ को नियुक्ति दिया।
बिल्कुल।
लेकिन सात दिसंबर जो बारह ज़ीरो इक्यानबे का ऑर्डर था उस पर इन्होंने खेला शुरू कर दिया।
जी।
उसमें एक खेला कर दिया, जब सब्जेक्ट टू वेरिफिकेशन नियुक्ति के लिए था, अपॉइंटमेंट के लिए, तो इन्होंने उस पर छह फरवरी 2016 को एक विज्ञप्ति निकाली कि ये लोग बारह ज़ीरो इक्यानबे की सूची में जो लोग हैं ये आकर के काउंसलिंग कराएं, और उसकी 10 फरवरी 2016 की डेट नियत किया।
बिल्कुल। जी सर।
लेकिन पेपरों में निकाला, विज्ञप्ति गजट भी हुई सब जगह, लेकिन इन्होंने कहीं पे काउंसलिंग कराई नहीं।
जी।
जैसे जैसे नब्बे एक सौ पांच की काउंसलिंग हुई थी जब, तो पूरे ठंडी के महीने में पूरे जनपदों में लोग ठंडी में घूमते रहे, लेकिन किसी के पास ये रिकॉर्ड नहीं है कोई लिख के दिया हो कि रिसीविंग कि लीजिए हमने करवाया है, इसको रिसीव कर लीजिए, रिसीविंग मिली हो।
बिल्कुल। जी। हाँ, it was a futile exercise एक तरीके से, बिल्कुल हाँ।
हाँ, बस कुछ नहीं था, एक तरीके से कोर्ट को गुमराह करके कि हमने ऐसा ऐसा कर दिया है।
बिल्कुल, वो फॉर्मेलिटी थी सिर्फ।
हाँ, उसके बाद 24 फरवरी को और तमाम लोगों के कंसिडरेशन का आदेश हुआ, लेकिन वो सब चलते रहे।
जी।
साथ में लगातार ये बताते रहे कि हमने पूरा फुलफिल कर लिया।
जी।
आखिरी में इन्होंने जो 1 दिसंबर 2016 को जब एफिडेविट दे रहे हैं तो उसमें ये लिख रहे हैं कि चौसठ हजार कुछ लोग अपॉइंट हो गए हैं।
जी।
चौसठ हजार कुछ लोग, एक सौ सैंतालीस से कुछ लोग अपॉइंट हो गए हैं।
ओके। ठीक है।
लेकिन जब फाइनल ऑर्डर आता है तो फाइनल ऑर्डर में ये कहते हैं कि चौवन हजार लोग अपॉइंट हुए हैं, बारह और चौदह हजार छह सौ नब्बे पद बचे हुए हैं।
जी। जी।
तो बारह जीरो इक्यानबे मतलब तैतालीस हजार सतहत्तर, पंद्रह हजार अट्ठावन, चौदह हजार छह सौ नब्बे को अगर जोड़ दिया जाता है,
जी। जी। तो छाछठ छः सौ पचपन होता है।
नहीं छियासठ छह सौ पचपन नहीं होगा, और ज्यादा हो जाएगा, उतना नहीं होगा।
जी। जी। जी।
तो कुल मिला करके इनका जो कहने का मतलब है, ये कह रहे हैं कि तैतालीस सतहत्तर के बाद पंद्रह हजार अट्ठासी लोग ऑन गोइंग हैं प्रोसेस में, जिनमें से पचासी सौ लोगों को नियुक्ति पत्र मिल गया है।
जी। जी।
शेष लोग अभी ट्रेनिंग में है, उनकी परीक्षा होनी है, प्रोसेस में है।
प्रोसेस में है, हाँ।
और 1530 लोग और हैं, वो भी अपॉइंटमेंट उनका भी हुआ है। तो सब मिला के अट्ठावन हजार एक सौ तिरपन का ये एक सौ अट्ठावन का आंकड़ा वहां पे प्रस्तुत कर रहे हैं, जैसा इन्होंने आज प्रस्तुत किया है।
माननीय सुप्रीम कोर्ट में,
नहीं, यहाँ पे हाई कोर्ट में।
हाई कोर्ट में, हाँ जी।
तो सबसे बड़ी बात यह है कि जैसे एक जगह कभी ये चौवन हजार बताते हैं, चौवन हजार हुए हैं, कभी बताते हैं अट्ठावन हजार हुए हैं, लेकिन जो माननीय हाईकोर्ट ने इनसे मांगा था कि आप पूरा तैतालीस हजार सतहत्तर के बाद पूरा ब्रेकअप लेके आइए, आपने कैसे किया है,
जी। जी। प्रोसेस क्या था?
तो आज कोर्ट ने इनकी बात थोड़ी देर के लिए मान भी लिया कि ठीक है, हम मानते हैं अट्ठावन हजार एक सौ पैंतीस लोगों को आपने कर लिया, लेकिन अट्ठावन हजार एक सौ पैंतीस से छाछठ हजार छह सौ पचपन के बीच का जो जो लोग हैं, इनका ब्रेकअप कहाँ है, इनको कैसे किया आपने, ये कहाँ से आए?
हम्म। ठीक है। ये कहाँ से आए? हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
तो कुल मिला के इन्होंने उस पर कोई जवाब नहीं दिया, क्योंकि ये कुछ लेके गए नहीं, इनके पास कुछ है भी नहीं। तो कोर्ट ने इनकी बात को मुस्कुराते हुए सुना और उसके बाद ऑर्डर को रिजर्व किया।
जी। रिजर्व किया।
हाँ, अब जो स्थिति थी, संभावना ये दिख रही है, माननीय जो न्यायाधीश महोदय दोनों लोगों ने एक बात कही जिसमें से अश्विनी कुमार मिश्रा जो सीनियर थे, उन्होंने ये बात कही कि समुद्र में केवल बारह जीरो इक्यानबे ही दिखाई दे रहे हैं।
बारह जीरो इक्यानवे पर क्या संभावना दिख रही है सर? अरे वाह,
ये ये बात उन्होंने लास्ट में हिंदी में कही, काफी तेज उसमें।
बहुत अच्छी बात है।
चूंकि चूंकि इसी बीच में एक प्रकरण और हुआ, उस पर थोड़ा सा फोकस करना चाहते हैं।
जी।
हम लोगों का मैटर चल रहा था बारह जीरो इक्यानबे का, तो लंच हो गया, लंच के बाद फिर पुनः कंटिन्यू हुआ।
जी। जी।
उसी बीच में पता नहीं कहाँ से नब्बे एक सौ पांच के लोग बिना बुलाए ही कूद पड़े, क्योंकि वो कनेक्ट हो गए थे, कैसे किस सिस्टम से कनेक्ट हुए पता नहीं, कनेक्ट हो गए थे वो लोग।
तमाम अलग अलग आईएएस के माध्यम से आए हुए लोग थे वो।
नहीं, उनकी रिट थी, वो सिंगल बेंच में खारिज हुए थे, तो वो लोग हाँ डबल बेंच में गए थे।
रिट थी। अच्छा, तो डबल बेंच में गए। ठीक है।
तो उन्होंने कहा कि, तो कहा आप लोग कौन है भाई? तो बताया कि हम हम लोग नब्बे एक सौ पांच हैं और नब्बे एक सौ पांच में हम लोग वो हैं कि हमारे नंबर बारह जीरो इक्यानबे वाल जो लिस्ट है उसमें से उन लोगों से ज्यादा भी हैं, लेकिन हमारा नाम बारह जीरो इक्यानबे में नहीं है।
अच्छा। नहीं है।
तो जज साहब ने कहा कि जब आपका नाम बारह जीरो इक्यानबे में नहीं है, बारह जीरो इक्यानबे माननीय सुप्रीम कोर्ट से डायरेक्शन होकर के यहाँ पे आई है।
आर्टिकल थर्टी टू के तहत सुना जा रहा है उनको।
हाँ, आर्टिकल थर्टी टू में वहां पे गए थे और ये यहाँ पे आर्टिकल ट्वेंटी टू टू सिक्स में इनको यहाँ भेजा गया है।
जी।
तो वहां से डायरेक्शन है इनको सुनने के लिए।
बिल्कुल।
इनको हम सुन रहे हैं। एक तरीके से माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि इस मैटर को आप मतलब खत्म, वो फाइनल कीजिए, है क्या ये मामला पूरा।
ठीक है। ठीक है।
तो एक तरीके से उसका पूरा पर्दाफाश किया जा रहा है। तो आपको हम कैसे सुने जब आप लिस्ट में नहीं हैं? तो जब ये लिस्ट बन रही थी, इतने दिन हो गए, तो उस समय आप लोग कहाँ थे? आपने कहाँ अपोज किया कि हम लिस्ट में नहीं है?
बिल्कुल सही बात है।
तो अगर आपने अपोज नहीं किया है, आप डायरेक्ट इस तरह से बीच में इंटरप्ट करेंगे, हम आप लोगों को नहीं सुन सकते हैं। उन लोगों ने काफी दबाव बनाया, लेकिन बहरहाल उनको सुना नहीं गया और उनको डिस्पोज ऑफ करके इस ऑर्डर को रिजर्व किया गया है। कुल मिला
किंतु मान भाई मैं रोकूंगा आपको बीच में।
जी।
यहाँ पर जिन लोगों के नंबर नब्बे एक सौ पाँच के ऊपर हैं और उनके नाम उस सूची में नहीं है, तो ऐसे लोगों के मौलिक अधिकार का हनन भी तो हो रहा है, तो उन्हें क्या करना चाहिए आपके हिसाब से?
जी। जी। बिल्कुल हो रहा है। लेकिन ऐसे लोगों को जैसे कोई भी मैटर, देखिए बारह ज़ीरो इक्यानबे और नब्बे एक सौ पाँच दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है।
बिल्कुल।
वही नब्बे एक सौ पाँच वाले लोग हैं जिनकी जिनका सूची में नाम हो गया। कुछ लोग ऐसे छूट गए जिनका नाम नहीं है, मेरे 110 नंबर हैं, लेकिन मैं उन लोगों को भी जानता हूँ जिनके 112 नंबर हैं, लेकिन उनका नाम नहीं है।
जी। जी।
ऐसी सिचुएशन में जो परिषद बता रहा है वो ये बता रहा है कि आप उस ज़िले में नहीं होंगे जहाँ पे इनका नंबर होगा, आप उस ज़िले में काउंसलिंग नहीं कराएँगे, हो सकता है इस ज़िले में ये काउंसलिंग कराए, इनका नाम वहाँ पे आ गया, आपका नहीं है।
जी। जी।
तो ऐसे लोगों को ये इस चीज को वेरीफाई करने के लिए या इस चीज पर पूरी तरीके से पर्दा उठाने के लिए मैं मेरी सलाह यही है कि इन लोगों को माननीय सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 32 के तहत जाना चाहिए, अपनी बात को रखना चाहिए।
जी।
लेकिन अब इस आर्डर को देखने के बाद अगर बारह ज़ीरो इक्यानबे को नियुक्ति मिलती है तो इन लोगों को निश्चित रूप से अपने अधिकार के लिए वहाँ पे जाना चाहिए और अपनी बात इस आर्डर को वहाँ रखना चाहिए, इस लिस्ट को रखना चाहिए कि ये लिस्ट और ये आर्डर इन लोगों का नाम है, मेरा नाम नहीं है, मेरे 110 नंबर हैं, 107 वाले का नाम है, मेरा नाम नहीं है, मेरी कैटेगरी में ही 110 का नाम है, मेरे 110 हैं, 107 वाले का नाम है, मेरा नाम नहीं।
जी। जाना चाहिए।
तो एक प्रॉपर चैनल से जो सिस्टम है अगर उससे आएँगे तो निश्चित रूप से संभावना है कि उनको भी सुना जाएगा और निराश होने की ज़रूरत नहीं है। सब लोग, हाँ, सब लोग एक ही हैं।
हक मिलेगा।
तो सबसे बड़ी बात यह है कि किसी भी मैटर को आप देखिए, स्थितियाँ ये बन चुकी हैं कि किसी का भी मैटर हो, कोई भी मैटर हो, हमारे अपने बीच के लोगों को मैं तो ये चाहता हूँ कि जितने भी लोग टीईटी पास किए हैं 2011 में, सबको नियुक्ति मिलनी चाहिए।
जी। बिल्कुल मिलनी चाहिए सर।
क्योंकि पहली पहली टीईटी है, उसके बाद काफी दिनों बाद फिर टीईटी हुई है, उस बीच में काफी सारी वैकेंसीज थी। अगर सब लोग एक सूत्र में बंद के कायदे से प्रयास तो किया गया, लेकिन विघटन होता रहा। अगर प्रयास होता, सरकार की मंशा को किसी तरीके से किसी भी एंगल से उसको झुकाया जाता तो काम होता, लेकिन कोई बात नहीं। आप सभी लोगों को एक सिस्टम में जाकर के इस लड़ाई को अच्छे तरीके से, दूसरी एक बात मैं और बहुत स्पष्ट बताना चाहता हूँ, लड़ाई तो डॉक्टर साहब आपने भी लड़ी है, ऐसा नहीं कि आप भी इस युद्ध के बहुत ही क्या कहें कि मतलब हम तो ये कहेंगे मेन मुख्य सेना सेनापति ही थे सब लोग, और लड़ाई को लड़ा है, खूब नजदीक से देखा है इसमें।
जी। बिल्कुल लड़ी। हाँ, मैं ज़मीन पे भी लड़ा हूँ। जी, जी। जी।
लेकिन अब चूँकि संख्या भी कम हो गई है और लोगों की उम्र भी ज्यादा हो रही है और धीरे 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 धैर्य भी लोगों का टूट रहा, क्योंकि पारिवारिक जिम्मेदारियों से लोग बन चुके हैं, अपने दाल रोटी की जुगाड़ में बैठे हुए हैं, अपना काम कर रहे हैं, हाँ कुछ ना कुछ कर रहे हैं।
जी। उम्मीदें भी टूट रही हैं। बिल्कुल। कुछ न कुछ कर रहे हैं। हाँ।
लेकिन फिर भी अगर बारह ज़ीरो इक्यानबे का इतने दिनों के बाद इस तरह लड़ते हुए अगर उनको सफलता पॉजिटिविटी मिल रही है और मेरे हिसाब से पॉजिटिविटी दिख रही है, आर्डर पक्ष में आना चाहिए, बिल्कुल आएगा।
ऑर्डर आता है पॉजिटिव। जी।
बिल्कुल तो उस स्थिति में सब लोग एक अच्छा सा सामूहिक प्रयास करें और अच्छे सीनियर्स के साथ, जब तक अब सीनियर नहीं जाएँगे कोर्ट कुछ नहीं करेगा। बारह ज़ीरो इक्यानबे की लड़ाई जो हाई कोर्ट में हुई है, इस तरह की लड़ाई अगर बारह ज़ीरो इक्यानबे की सुप्रीम कोर्ट में भी होती तो शायद सुप्रीम कोर्ट में ही हम लोगों को फैसला, मतलब हम लोगों को सकारात्मक परिणाम मिल गया होता और आज दो तीन साल सर्विस के हो गए होते।
हो जाता। एग्जैक्टली, सही कह रहे हैं आप।
यहाँ पे सभी लोगों ने बहुत मेहनत किया, टॉप मोस्ट सीनियर्स को हायर किया और सभी साथियों ने उसके लिए जितना संभव था सभी अगुवाकारों की मदद की, उसी मदद के भरोसे लोगों ने लड़ाई लड़ी और परिणाम सकारात्मक आने की पूरी उम्मीद है, इसमें कोई डाउट नहीं दिख रहा है।
मैंने देखा है सर कि जब कोर्ट में जाते हैं हम लोग माननीय न्यायाधीश के सामने, तो अगर हमारा वकील बहुत अच्छे कद का नहीं है तो बहुत ज़्यादा उसको ध्यान नहीं दिया जाता है और कई बार मैटर को प्रथम दृष्टया ही डिसमिस कर देते हैं या फिर डेट मिल जाती है।
जी। हाँ बिल्कुल ये बात है। हाँ।
जबकि सामने अगर सीनियर एडवोकेट खड़ा होता है तो फिर उनको वो कंसीडर करते हैं, सुनते हैं अगर ये कोर्ट में आए।
हाँ, सीनियर एडवोकेट को सुनना जज की मजबूरी हो जाती है, क्योंकि वो कभी-कभी ज्यादातर जो सीनियर्स हैं वो जज से भी सीनियर हैं और, और उन लोगों की जो आपसी जो बाइंडिंग होती है जज और एडवोकेट्स की, सीनियर्स की, उसको हम लोग समझ नहीं सकते हैं, वो एक दूसरे का बड़ा सम्मान करते हैं।
बिल्कुल। और बिल्कुल वो मैं माननीय न्यायाधीश महोदय एक खुद समझते हैं कि अगर अमुक वकील साहब इस मैटर में खड़े हो रहे हैं, यानी कि मैटर अच्छे इंपॉर्टेंस का मैटर होगा, हल्के फुल्के केस लेके नहीं आ सकते यहाँ पे।
हाँ। जी। जी, जी। जी, जी।
दूसरी चीज ये है कि ये भी देखा गया है सर कि हाई कोर्ट की लड़ाई हो, चाहे वो माननीय सुप्रीम कोर्ट की लड़ाई हो, जिस व्यक्ति के हाथ में नेतृत्व की बागडोर दे दी जाती है, फिर उसमें ये भी देखा जाता है कि वो चंदे के पैसे से या इस तरीके से उस तरीके से वो नेतागिरी शुरू कर देते तरीके से, और नौकरी सेकेंडरी हो जाती है और वो फिर उनका एक कह लीजिए कि इल इंटेंशन शामिल हो जाता है उसमें, और वो कहीं ना कहीं पैरवी को कमजोर करता है।
जी। जी, जी। तो हाँ, तो अब
तो आपके हिसाब से ऐसे कौन लोग हो सकते हैं वो जो इन लोगों की लड़ाई लड़ें, जो 105 और 90 के क्राइटेरिया में तो हैं, लेकिन उनका नाम बारह जीरो इक्यानवे की सूची में नहीं है?
जी। नहीं, तो इसमें सबसे बड़ी बात यह है, जो नब्बे एक सौ पाँच के क्राइटेरिया में आते हैं, बारह जीरो इक्यानबे की सूची में जिनका नाम नहीं है, उनको अपने बीच में से, ऐसा नहीं है, बहुत ऐसे लोग भी हैं जो लोग लड़ाई में रहे हैं साथ में और उनको काफी जानकारियाँ हैं, तो वो लोग उन्हीं के बीच के लोग इस लड़ाई को लड़ने का प्रयास करें। साथ ही जो लोग इसमें थे अभी तक, कहीं भी रहे हो, चाहे डॉक्टर एम पी सिंह रहे हो या शिव कुमार पाठक हैं या और लोग भी हैं, उनसे वो लोग सलाह मशविरा कर सकते हैं कि इसमें हम कैसे कैसे करें।
जी।
उनको उनको चंदा, उनको आने की ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल सही बात है।
वो जैसे मान लीजिए हम ही बारह ज़ीरो इक्यानबे में हैं, अगर मान लीजिए मेरा बारह ज़ीरो इक्यानबे में हो जा रहा है तो मैं अपने साथियों के लिए चंदा देने को भी तैयार हूँ और जितने भी विधिक जो जानकारी है या वकील को हायर करवाना या जो भी है, जहाँ भी है, उनको वहाँ तक पहुँचा सकते हैं।
जी।
वो अपनी बात अपने तरीके से करें, ब्रीफिंग ये सब चीज़ें बहुत लोग हैं और मैं तो ये जानता हूँ कि आपको बुलाया जाएगा, आप नहीं आएँगे अपने भाइयों के लिए,
बिल्कुल, ये हम सभी के सद्भाव हैं।
है ना?
हम चयन पाने के बाद भी आपको याद होगा लक्ष्मण मेला ग्राउंड में धरना होता है तेईस अक्टूबर का।
बिल्कुल बिल्कुल, आपने पूरी पूरी व्यवस्था किया हम लोगों के लिए।
जी।
लक्ष्मण मेला पार्क पार्क से लेकर के एससीईआरटी में आप आते थे, एससीईआरटी में जबकि आप नौकरी में थे और अपने डायरेक्टर के सामने हमारे साथ बैठते थे।
बिल्कुल। तो ये मेरा दायित्व तो है कि जो हमारे पास आज है, वो चाहे नौकरी हो चाहे पहचान हो, वो मेरी अपनी नहीं है, आप लोगों की है।
जी।
आप सभी लोग जो बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस में आवेदक थे, नौकरी में हो या ना हो, अगर हमारे सद्भाव आपके लिए हैं तो ये आप ही के प्रयासों की वजह से हैं और हम स्वयं में कुछ भी नहीं है।
जी।
हम अगर यूनाइट हैं तो हम खड़े हैं, अगर हम डिवाइड हैं तो हम गिरे हुए हैं।
तो हम तो बस यही
बहुत धन्यवाद आपने मान भाई समय दिया हमारे चैनल पर। आप लोग देखते रहिए LUCKNOWLEDGE आगे की अपडेट्स के लिए और शुभकामनाएँ दीजिए बारह हजार इक्यानवे के लिए कि उनका चयन हो जाए।
अभी दो।
अगर उनका चयन होगा तभी आपको चयन होगा। ये आपके विरोधी नहीं है, आपके मित्र हैं। अगर बारह हजार इक्यानवे का ऑर्डर सकारात्मक होता है तो निश्चित रूप से बाकी के लोग जो 105-90 क्राइटेरिया में आते हैं, उससे अधिक नंबर उनके हैं, उनके लिए भी रास्ते प्रशस्त होंगे और कुछ साथी नए विज्ञापन की मांग भी कर रहे हैं, हो सकता है कि वो भी बहाल हो जाए। तो बीएड टेट 2011 की 12 की जो एक उम्मीद है, एक बड़ी संख्या में, बड़ी तादाद।